Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो यहाँ अमेज़न का एक पार्सल आया हुआ है, नहीं अमेज़न का नहीं है, फ़्लिपकार्ट का पार्सल है, क्योंकि दूध वगैरह है। दूध जो मिलता है वो मुझे फ़्लिपकार्ट पे ही मिलता है, अमेज़न पे मुझे ये मिल्क नहीं मिलता है। जो ये है ना अमूल का ताज़ा मिल्क, साइड पे टेट्रा पैक्स रखे हुए हैं। तो ये लोग बैठ के ना घर के बाहर बैठे थे और वहीं बैठ के देख रहे थे, और जबकि ये डब्बा अमेज़ोन का था लेकिन पैकेट जो है ये फ़्लिपकार्ट का है। मुझे भी नहीं पता ऐसा क्यों हुआ, और पैकेट फ़्लिपकार्ट का था। तो ये कुछ सामान मैंने मंगवाया था अभी सब मेहमानों के लिए और हमारे सबके लिए मतलब। और ये कुछ केक्स मंगाए हैं, छुट्टियां आ रही हैं ना तो बच्चे केक्स बड़े शौक से, मतलब प्रिशा को अच्छा लगता है ये सब बनाना OTG में। <laughs> गुड इवनिंग गाइस, शाम का टाइम हो गया, हम लोग यहाँ बैठ के आज चाय पी रहे हैं हमारी छोटी सी छोटू वाली बालकनी में।
चाह पीता था ये।
हाँ, छोटू सी बालकनी में हम बहुत कम आते हैं। आज हमारा मन किया, देखिए बिल्कुल रात होने वाली है, 7, 7:15 का टाइम है, रात हुई नहीं है अभी, अभी नीचे खेल रहा है कहीं पे। और मन किया, बहुत ठंडी हवा चल रही है कि चलो यहाँ पे आज नाश्ता और चाय किया जाए। आज ये इनको स्पेशली बालकनी में बैठ के चाय पीनी थी। आज हवा बहुत बढ़िया चल रही है यहाँ पे, ठंडी ठंडी। ये वाले कुकीज़ लेके हम आए हैं। तू क्या कह रही थी, बोल भाई।
हाँ, तो आपने जब देखा ना स्टार्टिंग में पापा मुझे केक खिलाए थे, वो पापा ना अपने लिए मतलब उनका वो लास्ट बचा था। मैंने बोला पापा एक बाइट, तो पापा ने बोला ठीक है।
हाँ जी, यहाँ पे ना एक बल्ब लगाने जैसा हमारी ना बालकनी का ना गाइस, हम लोग चाह के भी मेकओवर नहीं कर सकते। देखो कितनी सी छोटी सी बालकनी है, इसका क्या मेकओवर करें। केक अच्छा है ना, ये डी मार्ट से लाए थे हम लोग, यही वाले तो भेजे थे हमने बच्चियों को, वो वनीला फ्लेवर भेजा था हमने। Thank you विवेक, ये विवेक चाय बना के लाए हैं, thank you so much.
Welcome बेटा।
Thank you mamma.
अच्छा बोलो ना चूड़ा।
Good evening guys, अभी कितने बजे हैं? लगभग 8, 8:15 बजे हुए हैं। हमने बालकनी में बैठ के आज चाय पी है, रात हो गई है और अभी विवेक को ना वो खाने का मन कर रहा है, फ़िश खाने का मन कर रहा है, तो घर में तो बनती नहीं है, तो बोले चल लेके आते हैं। आज बहुत दिन बाद मैंने ये वाला टॉप पहना है, आपको याद होगा ये मैंने 2020 में हम लोग सापुतारा गए थे तब मैंने मीशो से लिया था। ये बहुत अच्छा लगता है, फ्रॉक टाइप है ये, और इसको मैंने इसके साथ पहना है। और यहाँ गद्दा आज पड़ा हुआ है क्योंकि बच्चे दिन में आराम कर रहे थे। ये बेल बॉटम वाली पैंट है। आज मैंने जो है सिर भी धोया था मेरा, अभी तक मैंने कॉम नहीं किया, ये बिना कॉम के हेयर हैं इसलिए ऐसे लग रहे हैं उलझे उलझे से, करली करली से। कभी ना ये करली करली सा लुक अच्छा लगता है, इसलिए कभी कभी मैं बिना कॉम किए मैं कैमरा ऑन कर लेती हूँ, क्योंकि ऐसा करली करली सा लुक कई बार अच्छा लगता है। तो आज पूरा दिन बस कुछ नहीं <laughs> काम ही किए घर के। और जैसे मैंने आपको बताया था कि दिन में सोने ना सोऊं तो मेरे से रहा नहीं जाता, तो आज मैं काफ़ी समझ लो आप कितनी देर सोई होंगी, 2 से 2.5 घंटे, जिसमें 1 घंटा सोई हूँ, बाकी टाइम मैं आँख बंद करके लेटी रही। आप लोगों ने मुझे कमेंट में रिप्लाई भी किया था जिसमें मैंने डिस्कस किया था कि मैंने आंखों में पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई है, मतलब मुझे सोना ही पड़ता है दिन में। तो सब लोग ने कहा था दीदी आप बहुत ज़्यादा बिजी रहते हो, बहुत एडिटिंग करते हो, इसलिए आपकी आंखें थक जाती होंगी। येस you are right, यही बात है। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा आराम करना स्टार्ट कर दिया हुआ है।
और मैंने एक काफ़ी बड़ा नुकसान भी कर दिया हुआ है, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी डांट खानी पड़ी है। मेरा देखिए आप कितने दिन से मुझे मंगलसूत्र पहने नहीं देख रहे होंगे, किसी ने पूछा भी नहीं जैसे कि दीदी मंगलसूत्र क्यों नहीं पहन रहे हो, तो मेरा मंगलसूत्र जो है वो मैंने तोड़ डाला है, मतलब जान के नहीं तोड़ा है। मैं वॉशिंग मशीन में से कपड़े निकाल रही थी अभी कुछ दिन पहले, और निकालते हुए पता नहीं वो किस चीज़ में अटका, मशीन की किसी चीज़ में अटक गया, जिस वजह से कि पूरा टूट के मेरे हाथ में आ गया, मतलब अलग अलग हो गया पूरा, जहाँ कड़ी होती है ना वहाँ से पूरा निकल गया। तो वो रिपेयरिंग में दिया हुआ है। मैंने नुकसान किया, डांट पड़ी, खूब डांट पड़ी। जब विवेक ने देखा कि मंगलसूत्र टूट गया तो ऑब्वियसली डांटेंगे तो है ही कि मंगलसूत्र तुमने कैसे तोड़ दिया। <laughs> अब टूट गया तो टूट गया, रिपेयर होने के लिए दिया हुआ है। चलो बाहर चलते हैं, इनकी फ़िश लेके आते हैं और थोड़ा सा फ्रेशन अप भी हो जाऊंगी मैं। बच्चों को साथ में लेते हैं, लेकिन प्रिशा पढ़ाई कर रही है क्योंकि उसके एग्ज़ाम्स अभी भी बाकी हैं, उसके काफ़ी लंबे एग्ज़ाम्स चलने वाले हैं। बालों को बांध लिया जाए क्योंकि हम लोग बाइक पे जा रहे हैं, नहीं तो उड़ उड़ के और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। आने के बाद शायद मुझे शूट करना है, रील बनाना है, देखती हूँ अगर मूड हुआ तो। जिस दिन दिन में आराम कर लो उस दिन रात को थोड़ा सा मैं काम कर लेती हूँ, क्योंकि आराम किया होता है तो आंखें फ्रेश होती हैं और मूड भी करता है काम करने का। और यहाँ काफ़ी पसीने हो चुके हैं, लेकिन इतना अच्छा है कि साउथ गुजरात में हवा बहुत अच्छी चलती है। यहाँ पे आज हम जब चाय पी रहे थे ना, दुनिया भर की हवा चल रही थी। चलो चलते हैं बाहर, बाहर से आपको मिलती हूँ। और विवेक फ़िश खाएंगे, हमारे लिए दोपहर के दाल फ्राई और राइस है, हमारे लिए दोपहर का खाना रखा हुआ है, इनके लिए फ़िश हो जाएगा। तो चलो चले जी पति।
इधर रखा है, पैर लगते हैं।
अच्छा चलो। रास्ते में हम लोग को दिखे बहुत सारे फ्रेश फ्रूट्स, तो ये विवेक वही लेने के लिए खड़े हो गए हैं। वाटरमेलन वगैरह सब, आजकल तो वैसे भी गर्मियाँ हैं, ये फ्रूट्स खाने ही चाहिए, तो सीजनल फ्रूट तो ज़रूर खाने चाहिए। और यहाँ जो ये भैया थे ना, इनसे हमने बहुत सारी गपशप की, बहुत सारी बातें हुई, मतलब वो कहाँ के हैं। जनरली मेरी और विवेक की आदत है, हम लोग लोगों से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं, मतलब कहीं हम कुछ ख़रीदने भी जाते हैं ना तो अननोन पीपल से भी हमारी दोस्ती हो जाती है, ऐसा कुछ नेचर है हम दोनों का।
क्या भाई आओ जो। हाँ
हम मेरठ से हैं।
मेरठ नाम सुने हैं?
पहली बार सुना।
उत्तर प्रदेश में ही है।
अरे क्या बात कर रहे हो, Delhi के पास, उत्तर प्रदेश।
You don't know, Delhi के पास है।
अच्छा दिल्ली बोला तो दिल्ली समझ आया।
हाँ नहीं, दिल्ली के पास मेरठ है, वो उत्तर प्रदेश में आता है।
उत्तर प्रदेश में तो हमारा भी आता है।
हाँ, तो तुम्हारा जौनपुर उत्तर प्रदेश में आया, ये तो दिल्ली से सिर्फ 80 किलोमीटर।
ओके, तो हम आ गए घर पे, 9 बजे हुए हैं और आते हुए हम कुछ फ्रूट्स लाए हैं। यहाँ पे ये मस्क मेलन बोलते हैं ना प्रिशा से, वाटरमेलन, ग्रेप्स और केला, ये सब लिया है हमने। हमारे घर के पास ही एक शॉप है, वो भी भैया यूपी का था, उससे हमने बहुत सारी गपशप भी की। और जौनपुर के हैं वो, तो अभी ये सब उठा के रखूँगी मैं, और फिर मुझे कुछ आज मैं थोड़ा फ्रेश फील कर रही हूँ, तो मैं सोची हूँ कुछ रील वगैरह बना लूँ या फिर कोई शूट कर लूँ, मेरा कोई कोलैब शूट हो तो देखते हैं क्या क्या करते हैं।
जौनपुर के हैं।
पहले यहाँ से सब उठा के रखती हूँ मैं, और खाने का भी करना है तो वो भी पहले कर लेते हैं, फिर रील वील बनाएंगे। तो भगवान को फ्रूट रखूँगी मैं। जब भी हम लोग ऐसे बाहर से कुछ भी लाते हैं तो पहले भगवान के लिए रखते हैं, तो बस अभी सबसे पहले मैं भगवान के लिए रखूँगी। मेरे गणपति को भोग लगाती हूँ, मतलब कोई भी चीज़ हमारे घर में आए, चाहे वो मिठाई है या फ्रूट्स है, कुछ भी है, मैं पहले भगवान को रखती हूँ। चलो तो रख देते हैं।
हाय एवरीबॉडी, आज मेरे बच्चे के लिए मैं अंडा भुर्जी बना रहा हूँ। उसने मुझे बहुत टाइम के बाद बोला कि पापा मुझे अंडा भुर्जी खानी है, अंडा लेके आओ।
अंडा लेके आओ।
तो मैं समझ गया कि आमलेट खाएगा। फिर बोलता नहीं पापा मुझे भुर्जी खानी है। तो उसके लिए कटिंग कर रहा हूँ, ऑनियन, टमाटर और मिर्च। वैसे तो भुर्जी बनाना आपको आता ही होगा, लेकिन मेरी सेम स्टाइल ही है, मैं कुछ ज़्यादा नया।
अब जब बना ही रहे हो तो शेयर ही कर दो ना।
ठीक है, जब बीवी जी बोल रही तो हम शेयर कर लेंगे।
हाँ ऑब्वियसली। नहीं रखे ना, मैं ब्लैक वाले कुकर में रख दे बेटा।
नहीं रखे,
वो वाला कुकर धुला हुआ है क्या? कैसा नहीं है तो मैं धो के देती हूँ।
बाकी है थोड़ा नहीं है थोड़ा।
हाँ तो कर लेना बेटा। तो ये यहाँ पे बना रहे हैं अंडा भुर्जी। फिर मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में कर दिया, फिर बहुत लंबा हो जाता, वैसे बोल बोल के बना रहे थे ये। तो इन्होंने इसके लिए पैन चढ़ाया, वैसे सिंपल तरीके से बना रहे हैं और सेम स्टाइल में बनती है पनीर भुर्जी, सेम रेसिपी है दोनों चीज़ों की, जिसके लिए इन्होंने प्याज टमाटोज़ कट किए हैं।
देख रहे होगे कि ये पैन गर्म हो चुका है, तो उसमें थोड़ा सा तेल डालूंगा।
और ये आपको वही बता रहे हैं कि इसके अंदर थोड़ा सा तेल डाल के, मैं पहले तेल डालूँगा। <laughs> इन्होंने क्या बहुत लंबी क्लिपिंग कर दी थी, मुझे लगा व्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने फटाफट से शॉर्ट में इसको फिनिश कर रही हूँ।
तेल डाला है मैं
तो थोड़ा तेल ऐड किया है इन्होंने और इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे, मतलब इनको तेल थोड़ा कम लग रहा था तो इन्होंने थोड़ा सा और ऐड करा है।
थोड़ा सा और।
और बस अब राह देखेंगे जब तक गर्म हो जाए।
मैंने 2 अंडे लिए, यस, क्योंकि अभी को भुर्जी पसंद है तो मैं बोला चलो 2 अंडे की बना दीजिए, तो ये प्रॉपर खा पाएगा, वरना वो कैसे खा पाएगा फिर। वैसे इसमें गार्लिक का पेस्ट अगर आपने ऐड किया तो अच्छा लगता है, लेकिन अभी मेरे पास टाइम है नहीं कि मैं गार्लिक का पेस्ट डालूं।
अगर आपको क्रश करना हो तो।
नहीं, वो फिर अभी को पसंद नहीं आएगा। चलो अभी मैं डाल रहा हूँ प्याज, टमाटर और मिर्च, तो तीनों तीन मैं चीज़ डाल दे रहा हूँ, ठीक है।
तो इसको अच्छी तरह से आपको घुमाना है इस तरह से। अब मैं इसमें थोड़ा यूज़ करूँगा।
तो इसके अंदर ये क्या क्या डाल रहे हैं पता है? हल्दी पाउडर आपने देख ही लिया, देखिए छोटी एक चम्मच डाला है। फिर मिर्ची पाउडर, और इसके बाद इसके अंदर जाएगा धनिया जीरा पाउडर। ये बस इतने ही मसाले जाएंगे। सेम ही रेसिपी से पनीर भुर्जी भी बनती है। और जैसे कि इन्होंने बताया कि अगर इसमें लहसुन आप डाल सको ना, जैसे गार्लिक और जिंजर का पेस्ट डाल सको तो और भी अच्छी बनती है। आज इतना टाइम नहीं था कि इसके अंदर डाला जाए, हम लोग फ्रेशली क्रश करके यूज़ करते हैं, आपको भी पता है। तो आज इतना वक्त नहीं था, भाभी होती है तो वो करके देती है, तो लेकिन ऐसे भी अच्छी बनती है। और इसके बाद इसमें जाएगा किचन किंग मसाला, ये आप एक्स्ट्रा चाहो तो ऐड कर लेना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पनीर भुर्जी अंडा भुर्जी में। दोनों पनीर भुर्जी अंडा भुर्जी की रेसिपी बिल्कुल सेम होती है, कोई फ़र्क नहीं होता है। तो यहाँ पे अब नमक बचा था, नमक भी ऐड कर देना है। ये ना ऑमलेट और अंडे से बनी हुई आइटम्स बहुत अच्छी बनाते हैं, इसलिए जब भी हमारे घर कभी अंडा आता है ना तभी यही बनाते हैं जो भी बनाते हैं। और पूजा इसलिए इस टाइम पे हो रही थी क्योंकि जो मैं फ्रूट्स लाई थी वो भगवान को रखे मैंने, क्योंकि कुछ भी मीठी चीज़ सबसे पहले भगवान को ही रखनी चाहिए। तो ऐसा ना सोचना आपकी एक तरफ अंडा बन रहा है दूसरी तरफ भगवान को भोग रख रहे हैं, वो मैंने पहले रख दिया। और अब इसमें क्या कर सकते हैं ना, देखिए किचन में कभी ना कभी तो ज़रूर बनेगा। नॉनवेज तो हमारे यहाँ बनता नहीं है, विवेक ने छोड़ दिया। हमारे यहाँ पे विवेक नॉन वेजिटेरियन थे, अभी भी को भी उन्होंने खाना सिखा दिया था, लेकिन अभी ने अपने आप ही छोड़ दिया, पता नहीं क्यों। और विवेक ने छोड़ दिया जब से इनका ऑपरेशन हुआ है। अरे कमेंट्स बहुत प्यारे आ रहे हैं आपके, मैं नेक्स्ट ब्लॉग में डिस्कस करूँगी कमेंट्स, इस बार नहीं कर पा रही हूँ, छोटा सा ब्लॉग है ना तो इसीलिए ज़्यादा डिस्कस नहीं कर पा रही हूँ, नेक्स्ट में करूँगी।
तो भुर्जी बन चुकी है,
आज तो बातें करते करते भुर्जी बन रही है, क्या बात है।
ठीक है। आप भी ट्राई करिएगा प्लीज़। भुर्जी तैयार इस तरह से आप भी ट्राई करिएगा, बहुत सिंपल है। जिनकी वाइफ अगर बाहर गई होगी और वो जो अंडा खाते हो तो ये भुर्जी बना के आप खा सकते हो।
ओके गाइस, तो अभी बजे हुए हैं रात के 10:50। मैंने अभी कुछ रील्स वगैरह शूट करे और उसके बाद में एक छोटा सा शूट किया नए चैनल के लिए, तो ज़रूर से देख लेना। इस वाली साड़ी को मैंने रिव्यू किया है वहाँ पे, बहुत सुंदर साड़ी है, इसकी डिटेल आपको वहाँ मिल जाएगी। यहाँ भी किसी वीडियो में आगे मिल जाएगी, लेकिन वहाँ मैंने सिर्फ स्पेशली इस साड़ी को रिव्यू किया है। बहुत सुंदर साड़ी है और बहुत अफोर्डेबल है। और इसका पल्ला देखो, आपको दिखाती हूँ एक मिनट, दबा हुआ है मेरे नीचे, ये देखिए, है ना सुंदर साड़ी। मतलब ब्लैक कलर भी बहुत एलिगेंट लगता है और आजकल तो लोग बहुत पसंद करते हैं पहनना। और ये इयररिंग भी आप ज़रूर देखना चाहोगे तो इनको भी मैंने मेरे न्यू चैनल पे रिव्यू करा है अभी अभी, तो उस पर वो वीडियो अब तक आ गया होगा।
चेकआउट कर लेना आप। न्यू चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, वहाँ पे मैं आपको एग्जैक्टली बताती हूँ मैं क्या क्या वहाँ पे शेयर करने वाली हूँ। वहाँ पे मेरी ब्यूटी रेमेडीज़ आएंगी, जैसे कि मुझे बहुत लोग पूछते हैं मतलब, और मैं ब्यूटी रेमेडीज़ पहले इस चैनल पे शेयर भी करती थी indian youtuber ruchi पे, और बहुत चलती थी, बहुत उस पर अच्छे व्यूज़ हैं, मिलियंस व्यूज़ भी हैं मेरे ब्यूटी रेमेडीज़ पे कुछ पे। तो वहाँ पे मैं ब्यूटी रेमेडीज़ मेरी डाल रही हूँ। मैंने काफ़ी सारे शूट करके भी रख लिए, थोड़ा सा ना अभी फ्लो में आने में टाइम लगेगा, एक बार मैं फ्लो में आ जाऊंगी फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि फिर आदत हो जाएगी वहाँ के लिए एडिटिंग करने की। तो वहाँ मेरी beauty remedies, pure beauty remedies, कोई भी स्पॉन्सरशिप तो वहाँ आने वाली नहीं है। ये आपको भी पता है कि अभी वहाँ पे स्पॉन्सरशिप कोई भी नहीं आएगी, क्योंकि ना वहाँ इतने सब्सक्राइबर्स हैं, ना वहाँ पे इतने व्यूज़ हैं अभी, तो ऑब्वियसली वहाँ पे कोई भी वो नहीं आने वाला स्पॉन्सरशिप। जो भी आएगा वो ट्रू रिव्यू आएगा, और आगे भी ट्रू रिव्यू ही आएगा। अगर कोई प्रोडक्ट भी मैं शो करूंगी तो उसका ट्रू ऑनेस्ट रिव्यू मैं आपके साथ वहाँ पे शेयर करूंगी। तो आप देख लीजिएगा, ये वाले इयररिंग बहुत ही प्यारे हैं, ये बहुत ही प्यारे हैं, मुझे बहुत पसंद है ये। और ये मैंने मीशो से लिए थे, और इनका कोड वगैरह जो भी होगा मैं वहीं पे नीचे लिख दूंगी, तो आप मीशो की ऐप पे जाके देख सकते हैं। मीशो के वीडियो को आप लोग बहुत मिस कर रहे हो, मुझे पता है, तो मीशो के वीडियो भी बहुत जल्दी आप लोगों के लिए आने वाले हैं, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। और मीशो के रिव्यू वीडियो सब लोग बहुत मिस करते हैं। और ये ब्लाउज़ के लिए मुझे बहुत लोग पूछ चुके हैं, तो इसको भी मैंने वहाँ रिव्यू कर दिया हुआ है, और ये फ्लिपकार्ट से है, और इसका भी मैं प्रोडक्ट लिंक वहाँ पे छोड़ दूंगी, इस ब्लाउज़ का, इस साड़ी का और ये वाले इयररिंग्स का। तीनों अलग अलग जगह से हैं, ये फ्लिपकार्ट से है, ये अमेजोन से है साड़ी, और ये मीशो से है। लेकिन मैंने वहाँ पे रिव्यू किया है प्रॉपर, आपको साड़ी वहाँ पे दिखाई है, तो वो ज़रूर से चेकआउट कर लेना। नए चैनल का लिंक नीचे है। हाँ, तो मैं आपको बता रही थी ब्यूटी रेमेडीज आएंगी वहाँ पे, मेरे ट्रू रिव्यूज़ आएंगे, कोई भी साड़ी के लिए, सूट्स के लिए, मीशो के वीडियोज़ वहाँ पे आएंगे, और लाइव सेशन भी होगा वहाँ पे, हम लोग लाइव भी आएंगे, मैं और विवेक। और इसके अलावा वहाँ पे यस ऑनलाइन शॉपिंग रिव्यूज़ होंगे, मेकअप्स होंगे, बट मेनली वहाँ पे ब्यूटी रेमेडीज आएंगे। और हाँ, वीक के 2 व्लॉग मैं वहाँ डालूंगी, तो वो भी देख लेना। और देखिए ये कितना सुंदर है, इसको भी किसी आने वाले वीडियो में रिव्यू कर दूंगी मैं। मैंने मंगलसूत्र तो तोड़ डाला है, तो <laughs> मैंने सोचा गले में नहीं तो हाथ में पहन ले। देखिए मंगलसूत्र जैसा ही है और कितना सुंदर लग रहा है विवेक, बहुत सुंदर लग रहा है ना। यहाँ से टाइट हो जाता है, ढीला हो जाता है ये। और आज मैंने वही वाला नेल पेंट फिर से रिपीट करा है। मैंने सोचा चूड़ी ना पहन के आज ब्रासलेट पहनते हैं। तो अभी हाँ, तो मुझे ना आपसे कुछ दिल की बातें करनी थी, इसलिए मैंने सोचा चलो शूट के बीच में थोड़ी सी बातें हो जाए, थोड़ा सा फ्रेश लगेगा मुझे भी। शूट करते करते आंखें थक जाती हैं क्योंकि कांस्टेंट फ़ोन में देखना पड़ता है। तो मेरी सासू माँ आ रही हैं, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत खुशी है इस चीज़ की। जा रहे थे हम ससुराल, लेकिन आ रही हैं सासू माँ। <laughs> मतलब हमारा ससुराल जाने का बन रहा था ना प्लान, लेकिन पहले आने का उनका प्लान क्यों बना है वो भी मैं आपको बताती हूँ आराम से। इसमें ऐसा हुआ है कि जो मेरी ननद है उनकी एक बेटी है, आपको पता है सोनू, अवी के जितनी है, वो उसे हम सब बहुत प्यार करते हैं। तो उसकी छुट्टियां हो गई हैं स्कूल की, तो वो यहाँ आना चाहती है मामा मामी के पास, अभी और प्रिशा के पास। हमारा ऐसा प्लान था कि हम पहले बॉम्बे जाएंगे मम्मी के यहाँ पे और उसके बाद में फिर मम्मी और सोनू को वहाँ से लेते हुए आ जाएंगे, ऐसा हमारा प्लान था। आते हुए मम्मी हमारे साथ आने वाली थी, लेकिन हुआ कुछ ऐसे कि सोनू को हम लोग जाने वाले वहाँ मई मंथ में, क्योंकि अभी प्रिशा के एग्जाम चल रहे हैं, तो अभी के भी एग्जाम चालू हैं, तो सोनू मई मंथ में कहीं जा रही है। बहुत पहले आ चुकी है, जब मैंने चैनल नहीं बनाया था तब वो रहने आई थी दिवाली की छुट्टियों में, तकरीबन 20-25 दिन हमारे यहाँ पे रुकी थी। लेकिन तब के बाद वो कभी रहने नहीं आई। और हम लोग गए थे तब आपको मिलवाया था मैंने, जब हम 2019 में या 2020 में गए थे बॉम्बे, तब मैं उनके घर में गई थी, तब मिलवाया था। तो वो बहुत टाइम के बाद आ रही, तो उसको थोड़े लंबे टाइम के लिए आना था और हम भी चाहते थे कि वो लंबे टाइम के लिए हमारे यहाँ पे आए, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करे, हमारे साथ टाइम स्पेंड करे, मामा मामी उसे घुमाएंगे फिराएंगे, खूब मज़ा कराएंगे उस बच्ची को। तो वो थोड़ा ज़्यादा रहना चाहती है, तो वो थोड़ा सा पहले आ रही है, मम्मी उसके 4-5 दिन के बाद आ रही है। तो पहले तो आ रही है मेरी ननद की बेटी। अब आप सोचोगे ननद साथ में क्यों नहीं आ रही, तो ननद जो आएंगी वो मम्मी के साथ आएंगी, उनको जिया जी को इतने दिन अकेले नहीं छोड़ पाएंगे ना, खाने की प्रॉब्लम हो जाती है, तो ननद मम्मी के साथ आने वाली है, ऐसा अभी तक तो फिलहाल ये प्लान है। तो सोनू जल्दी आ रही है, सोनू को उसके डैडी छोड़ने आ रहे हैं, यानी मेरे नंदोई जी आ रहे हैं। अगर घर पे आए तो मैं ज़रूर मिलवाऊंगी। तो अब प्लान्स थोड़े से चेंज हो गए, पहले हम ससुराल पहले जा रहे थे, लौटते उन लोग को लेके आने वाले थे। अब पहले सोनू आ रही है और उसके डैडी आ रहे हैं, डैडी उसके चले जाएंगे छोड़ के नंदोई जी, और सोनू हमारे साथ रहेगी। और फिर उसके कुछ दिन के बाद, 4-5 दिन के बाद मम्मी आ रही हैं और फिर हम लोग शायद उनको लेके बॉम्बे जाएंगे, क्योंकि हमें भी ससुराल जाना है और काफ़ी टाइम हो गया घर पे गए मम्मी के। लास्ट टाइम जब गए थे तब ऊपर नहीं गए थे, चढ़े नहीं थे हम लोग ऊपर विवेक की वजह से। और मैसेज आ रहा है। इसके अलावा और भी हमें बॉम्बे में काम है। जब विवेक बीमार हुए थे तब विवेक के लिए मैंने कुछ बोला था, मतलब जैसे बोलते हैं ना मन्नत लेते हैं, ऐसे कुछ मन्नत ली थी, लेकिन वो मैं अभी तक पूरी नहीं कर पाई हूँ। तो मैंने कहा चलो छुट्टियाँ चलते हैं, वैसे भी प्रिशा का 12th होगा तो फिर बीच में छुट्टी मिलना मुश्किल हो जाएगा, तो जो भी करना है हमें इन्हीं छुट्टियों में करना है, इसके अलावा हम लोग नहीं कर पाएंगे, because बीच में छुट्टी लेना ईजी नहीं होता 12th के, आपको भी पता होगा। तो हम लोग बॉम्बे तो जाने वाले ही हैं, क्योंकि वहाँ हमें कुछ स्पेशल काम भी है और ससुराल भी जाना है। तो पहले फिर ये लोग आएंगे और फिर हम लोग सब साथ में बॉम्बे जाएंगे। तो बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग्स आपको मिलने वाले हैं, मम्मी के हाथ का खाना एंड ऑल that. और सोनू से पहली बार आप मिलोगे, मेरी ननद से मिलोगे, मेरे नंदोई से मिलोगे, सब कुछ आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। और फिर हम बॉम्बे जाएंगे, बॉम्बे में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हम लोग करने वाले हैं। कुछ जगह पे हमें दर्शन करने जाना है, वहाँ जाएंगे, आपको भी दर्शन करवाएंगे। इसके अलावा थोड़ा सा घूमेंगे फिरेंगे, ससुराल जाएंगे, बहुत मज़ा आने वाला है। सो बने रहेगा व्लॉग्स पे। और ठीक से व्यूज़ नहीं आते ना आजकल, इसलिए कभी कभी गैप आ जाता है व्लॉग्स में, लेकिन धीरे धीरे मैं सब ठीक कर लूँगी। और दूसरा रीज़न है गैप आने का, मेरी आईज़, मैंने आपको बताया था मेरी आईज़ मेरा साथ नहीं दे रही हैं, तो जिस वजह से मैं काफ़ी थक जाती हूँ। मुझे कुछ लोगों ने सजेशन भी दिया है कि दीदी आप एडिटर क्यों नहीं रख लेते, तो हाँ मैं भी सोच रही हूँ, और विवेक को बोला है मैंने कि एडिटिंग के लिए किसी को ढूंढो तो मेरा काम थोड़ा सा हल्का हो जाएगा।
तो ऐसे सब प्लान्स हैं। मैंने कहा आपको बता दूं कि क्या प्लान चल रहे हैं। सासू माँ आ रही हैं, बहुत सारे मेहमान आ रहे हैं, इसके अलावा भी कोई आने वाला है। आप बने रहना ब्लॉग पर, आपको उनसे भी मिलने के लिए मिल जाएगा। और भी कोई आ रहा है। तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं फिलहाल करने के लिए। बच्चों की छुट्टियाँ होती है तो लगता है ये भी कर लो, ये भी कर लो, यहाँ भी चले जाओ, वहाँ भी चले जाओ। और एक रिसेंटली मैंने एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी छोड़ भी दी है, उसके बारे में भी मैं आपको <laughs> बताऊंगी। बहुत ही प्यारा सा हॉलीडे हमने छोड़ दिया क्योंकि विवेक को जाना है बाहर, मतलब मम्मी आएंगी उसके 2-3 दिन बाद ही विवेक को बाहर जाना है, ऑर्डर है तो विवेक 2-4 दिन के लिए बाहर जाने वाले हैं। तो अगर वो नहीं जाने वाले होते ना तो हमने सोचा था भले मम्मी यहाँ रह जाएंगी, अगर नहीं आएंगी साथ में तो सोनू को लेके जाएंगे, क्योंकि सोनू जो है वो बहुत कम घूमी है गाइस, उसके मम्मी पापा ज़्यादा घूमते फिरते नहीं है। किसी किसी को होता है ना कम शौक होता है, हमें बहुत शौक है घूमने फिरने का। तो बस वही सोचा था कि उसको लेके वहाँ जाएंगे, लेकिन वो विवेक के ऑर्डर की वजह से कैंसिल है। तो कोई बात नहीं, वो अपने मामा मामी के साथ यहाँ एंजॉय करेगी। और हाँ, मैं आपको बताऊंगी आराम से बैठ के कि मेरे नंदोई जी क्या करते हैं, कौन सा काम करते हैं, वो भी सब मैं आपको आराम से बताऊंगी। हे गाइस, तो अभी रात के 12:30 बजे हुए हैं और मैं अपने रील शूट कर रही थी 12:30 बजे रात को। इतना लेट हो जाता है, आंखों में देखिए नींद सी भी है, भूख लग रही थी मुझे। विवेक सो चुके हैं, इनको सुबह ऑर्डर पे जाना है तो बोले मैं सो जाता हूँ। तो प्रीशा जी ने ये बनाया है, ये क्या है बाबू?
Kappa Maggi. Kappa Maggi हमने ये लिया था डीमार्ट से जब हम लास्ट टाइम गए थे।
आंखों में अब थकान दिख रही है। मैं ना आज कितने बजे से शूट कर रही हूँ, कांस्टेंट हो गए मुझे 4-5 घंटे हो गए। तो अब आंखों में थकान देखिए, मेरी आंखों में तुरंत थकान दिखने लगती है और आई शेडो भी बिगड़ने लगा है। अब काफ़ी देर हो गई ना मेकअप करके काम करते हुए। तो ये खाने के लिए मैं, अवी और प्रीशा बैठे हैं और वहाँ देखिए मेरा सेटअप कुछ ऐसे रहता है रील का, जब मैं आगे रूम में रील बनाती हूँ और अंदर के रूम में दूसरा सेटअप होता है। वैसे इस रूम में लाइट्स अच्छी हैं इसलिए मुझे दूसरी लाइट की ज़रूरत तो नहीं पड़ती, बट अभी ने वो रिंग लाइट आज लगा दी हुई थी। और बहुत थक गई हूँ मैं अब। अभी मुझे पूरा मेकअप रिमूव करना है, ये ज्वेलरी निकालनी है, पहले खा लूँ। मैंने आज डिनर भी नहीं किया। कई बार ऐसी होता है जब शूट करने बैठो तो कई बार मैं डिनर नहीं करती, ऐसा हो जाता है।
बहुत यम।
हूँ, सो जाती हूँ और आपको मिलती हूँ कल मॉर्निंग में।
तब तक के लिए बाय
तब तक के लिए बाय, गुड नाइट। साड़ी बहुत अच्छी लग रही है, सिर्फ और सिर्फ 300 रुपये की साड़ी है ये। 300 रुपये की साड़ी है ये, इतनी प्यारी है, 300 रुपये की है खाली। मैंने नए चैनल पे वीडियो डाला है। चलिए गुड नाइट।
बाय।